हेलो दोस्तों, MISSION GOVT JOB के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। भारत का स्वतंत्रता संग्राम मैं आपको पढ़-, पढ़ा रही हूँ, जो MODERN HISTORY के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट है। मैंने आपको बताया था कि हम अठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस यानी आज़ादी तक मैं आपको हर एक टॉपिक कंप्लीट कराऊंगी। छोटे से छोटी बात मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगी, जिससे कि MODERN HISTORY में जो ये स-, नब्बे साल है जो कि हमने आज़ादी के लिए संघर्ष किया था, वो सारा का सारा आपका कवर हो जाए। आप किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हो, आपको नब्बे परसेंट जो क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, अगर यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो यहीं से आपको देखने के लिए मिलेंगे। इस टॉपिक के अंदर MODERN HISTORY के अंदर INDIAN FREEDOM STRUGGLE बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। अब तक टोटल मैंने छः पार्ट अपलोड कर दिए हैं, ये हमारा सेवन्थ पार्ट है और इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है INDIAN FREEDOM STRUGGLE के नाम से। अगर आप लोग देखना चाहते हो तो वहाँ जाके पीछे वाले सारे पार्ट्स देख सकते हो, क्योंकि History जो होती है वो लिंक करनी पड़ती है, एक पार्ट से दूसरे पार्ट का लिंक होता है, तभी आपको चीज़ें समझ में आएगी, वरना आपको चीज़ें समझ में नहीं आएगी। आज का टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप, आप कोई भी पेपर देख लो, चाहे एसएससी है या रेलवे है, डीआरडीओ का कोई भी पेपर है या किसी भी स्टेट लेवल का पेपर है, वहाँ यहाँ से क्वेश्चन देखने के लिए आपको ज़रूर मिलेगा। चाहे वो कांग्रेस का अधिवेशन पूछ ले, चाहे वो अध्यक्ष पूछ ले, चाहे ये पूछ ले कि राष्ट्रीय गान कब गाया गया था, राष्ट्रीय गीत कब गाया गया था, यहाँ से क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। और इस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस टॉपिक का नाम है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि INDIAN NATIONAL CONGRESS। हर एक पॉइंट मैं आपको क्लियर करूंगी। बस आप लोगों को क्या करना है, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, आप लोगों को पूरी वीडियो सुननी है। अगर वीडियो के दौरान कोई भी एडवर्टाइजमेंट आए तो प्लीज़ उसको स्किप मत करना, आप उसको देख लेना, उससे हमें थोड़ा सा बेनिफिट हो जाता है। अगर आप लोगों के पास टाइम है तो ज़रूर देखना, अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमारा पहला उद्देश्य यही है कि आप लोगों का बेनिफिट हो। ओके, अब यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से हम कैसे कैसे चीज़ें पढ़ेंगे और कैसे कैसे आज़ादी के अंदर कांग्रेस का योगदान है वो हम कवर करेंगे। सबसे पहले ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये एक राजनीतिक संगठन है, पता है आपको राजनीति में इसकी बहुत, अ, भूमिका है, आज भी कांग्रेस का नाम चलता है। बहुत सारे राज्यों के अंदर, कई राज्यों में आज भी कांग्रेस की सरकार है। हाँ, आ, सरकार जो चल रही है वो बीजेपी की चल रही है, क्योंकि मेन लीड में कौन है, बीजेपी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है जो बीजेपी की पार्टी से है, लेकिन आज भी कांग्रेस का नाम है। और शुरुआत में जब ये कांग्रेस बनी थी तो ये एक बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने वाला ऑर्गेनाइजेशन था, राजनीतिक संगठन था। तो किसके दिमाग में ये आया कि कांग्रेस को बनाया जाए और कैसे कैसे आज़ादी में कांग्रेस ने अपनी अपनी भूमिका निभाई? तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि कांग्रेस की स्थापना एक अंग्रेज ने करी थी। अब ये क्यों करी थी, देखो इतिहास पढ़ने के ना अलग-अलग विचारधाराएं हैं। जो हम इतिहास पढ़ रहे हैं वो कितना सही है कितना गलत है ये हमें नहीं पता, क्योंकि जो इतिहासकार ने लिखा है वही सब हम पढ़ रहे हैं।
की बुक्स है, नॉर्मल जो पब्लिशर है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग चीज़ें लिखी होती है। कहीं-कहीं तो सन में भी प्रॉब्लम आ जाती है कि ईयर्स चेंज हो जाते हैं कि ये वाली घटना इस ईयर में हुई थी, एनसीईआरटी में कोई और ईयर दिया होता है, लेकिन सबसे जो एक्यूरेट है वो एनसीईआरटी माना जाता है। बस आप लोगों को इतना समझना है कि सबकी विचारधारा अलग-अलग होती है, ठीक है। जैसे आपको पता होगा कोई भगत सिंह को सही मानता है तो कोई महात्मा गांधी जी को सही मानता है। सही अपनी जगह दोनों ही थे, लेकिन सोचने का नज़रिया अलग-अलग था। आप लोगों की विचारधाराएं सोचने के लिए अलग-अलग हो सकती है कि कौन सही है या कौन गलत है। मैं आप लोगों को यहाँ पे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना क्यों की गई। देखो, इसके पीछे भी इतिहास में अलग-अलग मत हैं। एक विचारधारा ये बोलती है कि अंग्रेज़ों ने भारत का बहुत शोषण किया था। अंग्रेज़ों ने भारत का, आप सभी को पता है, 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई थी, व्यापार के उद्देश्य से आई थी, फिर उसने भारत पे कब्जा करना शुरू कर लिया। अब हम कहाँ पे पहुँचे हुए हैं? अठारह सौ पिचासी में पहुँचे हुए हैं। यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आई थी, पूरा सोलह सौ गया, पूरा सत्रह सौ गया, और हम कहाँ पे पहुँचे हैं? अठारह सौ पिचासी में पहुँचे हैं, यानी पूरा अठारह सौ जाने वाला भी है। दो सौ पिचासी साल हो चुकी है ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में आए को, ठीक है। अब अंग्रेजों ने भारत का बहुत शोषण किया था, लेकिन कुछ अंग्रेज अच्छे भी होते थे। जैसे आपने देखी होगी लगान मूवी देखी होगी, उसमें एक अंग्रेज लड़की जो है वो भारतीयों को क्रिकेट खेलना सिखाती है, ठीक है। ये एक विचारधारा है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट ये सही नहीं होती है। आप लोगों को सिर्फ सुनना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना क्यों की गई थी। कुछ अंग्रेज जो होते थे ना वो अच्छे भी होते थे, उनको ये लगता था कि जो भारतीयों के साथ हो रहा है वो बिल्कुल गलत है, उनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे अंग्रेज जो है वो बुरे नहीं होते थे, एक्चुअल में भी ऐसा था, कुछ चार पांच या दस बारह अंग्रेज कुछ ऐसे होते थे जो कि भारतीयों के बारे में अच्छा सोच लेते थे, ठीक है। तो कुछ अंग्रेज भारतीयों की मदद भी करते थे अगर वो उनको लगता था कि भारतीयों के साथ जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। इसी के चलते अठारह सौ पिचासी में एक अंग्रेज था जिसका नाम क्या था, ए ओ ह्यूम, ठीक है। उन्होंने किसकी स्थापना करी? INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना कर दी, जिसने आगे चलकर भारत की स्वतंत्रता के अंदर अहम भूमिका निभाई। एक चीज तो ये है, ये थ्योरी आपको याद रखनी है कि यहाँ पे अंग्रेज जो है वो भारतीयों का बेनिफिट सोच रहे हैं और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना करी, जिसके जरिए जो ए ओ ह्यूम थे उनको लगता था कि भारतीयों के साथ गलत हो रहा है और अगर कोई राजनीतिक संगठन होगा, इससे पहले भी काफी राजनीतिक संगठन बनाए गए थे, ठीक है। ये एक और राजनीतिक संगठन था जिसके जरिए जो भारतीय है वो अपनी मांगों को अंग्रेजों तक पहुंचा सकते हैं, ये उनका मत था, ठीक है। अब एक दूसरी थ्योरी क्या कहती है? दूसरी थ्योरी ये कहती है कि अंग्रेज काफी डरे हुए थे। अंग्रेज डरे क्यों हुए थे? आपको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मैंने आपको पूरी की पूरी पढ़ा दी, कैसे वो शुरू हुई थी और कैसे अलग-अलग जगहों पर उसका विरो-, विद्रोह मतलब विरोध किया गया था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था, कंपनी का शासन खत्म हो गया। अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम भारत में आया, जिसको भारत शासन अधिनियम बोलते हैं।
इसमें कंपनी का शासन खत्म कर दिया और पूरा का पूरा भारत जो है वो किसके कंट्रोल में आ गया, ब्रिटिश क्राउन के कंट्रोल में आ गया, ठीक है। और जो गवर्नर जनरल था उसको क्या बोला जाने लगा, उसको वायसराय बोला जाने लगा, ये मैंने आपको कराया था। उसके बाद जो भारतीय चाहते थे ये भारत हमारा है, इस भारत में आ, हमें प्रशासन के अंदर आ, बोलने की अनुमति मिले, यानी प्रशासन में हमारा योगदान होना चाहिए। भारत को चलाने के लिए अंग्रेजी भारत को चला रहे हैं, ठीक है, हमें भी भारत को चलाने के लिए मौका मिलना चाहिए, हमारा उसमें थोड़ा बहुत पार्टिसिपेशन होना चाहिए, भारतीयों को यही मांग थी। उसके बाद मैंने आपको ये कराया था 1861 में इंडियन काउंसिल एक्ट आया था, यानी कि भारतीय परिषद अधिनियम आया था। इस अधिनियम में भारत परिषद अधिनियम आया था। इस अधिनियम में क्या था, जो वायसराय की परिषद थी, वायसराय की परिषद को बढ़ाया गया था, एक इसकी एग्जीक्यूटिव थी और एक इसकी लेजिस्लेटिव थी, ये मैंने पूरा आपको बढ़ाया था। और उसमें भारतीयों को भी इंक्लूड किया गया था कि अगर वायसराय अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर छः मेंबर चुनेगा तो उसमें तीन मेंबर कौन से होंगे, तीन मेंबर भारतीय होंगे, ठीक है। तो भारतीयों को यहाँ पे हिस्सेदारी मिल गई, लेकिन उनको बोलने का कोई भी मौका नहीं मिला था, ठीक है। तो अंग्रेज कहीं ना कहीं घबराए हुए थे कि अठारह सौ सत्तावन जैसी क्रांति भारत में दोबारा ना हो जाए, अगर ऐसा हुआ तो भारत उनके हाथ से जा सकता है। इसलिए उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक सेफ्टी वॉल्व के रूप में तैयार किया था कि एक ऐसा वॉल्व तैयार कर देते हैं, क्योंकि भारत में देखो बहुत सारे जैसे राजा राम मोहन राय हैं या फिर स्वामी दयानंद सरस्वती है, ये बहुत सारे धार्मिक आंदोलन भी चलते रहते थे साथ साथ में, तो उनको लगता था ऐसा कोई आंदोलन भारत में ना हो जाए जो हमारे लिए जो है वो नुकसानदायक हो। इसलिए उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक सेफ्टी वॉल्व के रूप में स्थापित किया था। लेकिन उनको ये कभी भी नहीं पता था कि ये इतने बड़े लेवल पे पहुंच जाएगी। उनको सिर्फ इतना ही लगा था कि ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है ये सिर्फ एक भारतीयों को संतुष्ट करने के लिए है और कुछ नहीं है, ये बिल्कुल कमज़ोर लेवल पे रहेगी, कभी आगे नहीं बढ़ पाएगी। लेकिन उनको ये अंदाज़ा कभी भी नहीं था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इतने बड़े राजनीतिक संगठन के रूप में उभर के आएगी, जिसके अंदर जब गांधी जी आएंगे तब इसमें जितने भी किसान हैं, जमींदार हैं, लगभग हर कोई कांग्रेस में ऐड हो गया था और एक बहुत बड़ा संगठन ये बन चुका था जिसने आज़ादी के अंदर बहुत अहम भूमिका निभाई। तो दो थ्योरी याद रखनी है। एक थ्योरी ये कहती है कि ए ओ ह्यूम ने भारतीयों के फायदे के लिए इसे बनाया था। दूसरी थ्योरी ये कहती है कि अंग्रेज नहीं चाहते थे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दोबारा हो, इसलिए उन्होंने अपनी सेफ्टी के लिए इसको बनाया था कि भारतीय आएंगे, छोटी मोटी मांगे इसमें रखेंगे, लेकिन कोई बड़ा आंदोलन नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपको दोनों पॉइंट ये याद रखने हैं कि क्यों इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्थापना हुई कब थी, तो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को एक अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम ने INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना करी थी। आगे समझ में। नेक्स्ट पॉइंट हमारा यहाँ पे बनेगा, कांग्रेस के संस्थापक मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब पेपर में ये क्वेश्चन भी आता है, कांग्रेस का पहला अधिवेशन होगा अभी, ठीक है। कांग्रेस के पहले महासचिव कौन थे, तो कांग्रेस के पहले महासचिव भी कौन थे, ए ओ ह्यूम ही थे। ओके, नेक्स्ट है, कहाँ पे इसकी स्थापना की गई थी? <clears throat> कांग्रेस की स्थापना हुई थी मुंबई के अंदर, और मुंबई में कहाँ पे हुई थी? एक कॉलेज का नाम था गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज या महाविद्यालय, ठीक है, गोकुल दास संस्कृत तेज गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में कांग्रेस की जो है वो स्थापना कर दी गई थी, जो कहाँ पर है? मुंबई में है। ओके, उसके बाद कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? देखो मैं सारे के सारे वायसराय आपको पढ़ाऊंगी, आप लोगों को अगर वो सारे एक साथ पढ़ोगे ना तो दिमाग के अंदर कुछ भी नहीं, याद ही नहीं रहेगा आप लोगों के कि कौन सा वायसराय मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। आप लोगों को क्या करना है, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ अट्ठावन में भारत शासन अधिनियम आया, उस टाइम पे भारत का पहला वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, ये मैंने आपको पढ़ा दिया था। उसके बाद मैंने कल पढ़ाया था अठारह सौ उनहत्तर से लेके अठारह सौ बहत्तर भारत में आने वाला एकलौता ऐसा वाइसराय था जिसकी भारत में हत्या हो गई थी। तो अठारह सौ बहत्तर में जिनकी हत्या हुई थी उनका नाम क्या था? तो लॉर्ड मेयो थे। अंडमान निकोबार में उनकी हत्या की गई थी, वहाँ पे वो सेलुलर जेल के अंदर गए थे और अठारह सौ बहत्तर में भारत में पहली बार जनगणना भी कराई गई थी। तो उस टाइम पे लॉर्ड मेयो थे। दो नाम याद हो गए आपको, लॉर्ड कैनिंग याद हो गया और लॉर्ड मेयो याद हो गई। उसके बाद आपको याद रखना है कांग्रेस की स्थापना के समय कौन था? कांग्रेस की स्थापना के समय था लॉर्ड डफरिन, ठीक है। इनका शासनकाल चलेगा अठारह सौ चौरासी से लेके अठारह सौ अट्ठासी तक। आगे समझ में याद रखना है आपको, याद कैसे रखोगे? <clears throat> देखो कांग्रेस की स्थापना उन्होंने अपने फायदे के लिए की थी, ये आपको पता है। कुछ लोगों का मत है कि भारतीयों के फायदे के लिए हुआ था, लेकिन ऐसा तो नहीं है, उन्होंने अपने फायदे के लिए इसको बनाया था। तो बिल्कुल डफर ही थे वो, तो वहां से याद कर सकते हो डफर से डफरिन, ठीक है। तो कांग्रेस की स्थापना के समय वाइसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन था। उसका शासनकाल याद रखना है अठारह सौ चौरासी से लेके अठारह सौ अट्ठासी तक। इतनी चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कांग्रेस के अधिवेशन कहाँ कहाँ हुए थे। अठारह सौ पिचासी से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस के बहुत सारे अधिवेशन हुए, लेकिन हमें सारे नहीं याद रखने हैं, जो इम्पोर्टेंट है हम वो सारे कवर करेंगे। उसके अलावा मैं वन लाइनर क्वेश्चंस की वीडियो डालती हूँ, जिसमें मैंने बावन पार्ट डाल रखे हैं और उसके मैंने बावन पार्ट एक साथ मैंने अपलोड किए थे और उसके बाद मैंने चौदह पार्ट एक साथ अपलोड कर रखे हैं। उसके अंदर भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन करा रखे हैं, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर सुनना, वहाँ से भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हुए थे वो कहाँ कहाँ हुए थे वो हम शुरू करेंगे। ओके, हाँ जी, तो कांग्रेस के अधिवेशन कहाँ कहाँ हुए थे, इंपॉर्टेंट है, हमें याद रखना है। सबसे पहले कांग्रेस का पहला अधिवेशन, कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब हुआ था अभी? तो अठारह सौ पिचासी में हुआ था। कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ कहाँ पे था? तो बम्बई में हुआ था। कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष बनाया गया था डब्ल्यू सी बनर्जी को। डब्ल्यू सी बनर्जी का पूरा नाम था व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष थे और कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कुल कितने लोगों ने भाग लिया था? तो कुल बहत्तर लोगों ने कांग्रेस के पहले अधिवेशन में भाग लिया था। याद रखना है, कांग्रेस का पहला अधिवेशन अठारह में हुआ था, मुंबई में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। और पहले अधिवेशन में कुल कितने लोगों ने भाग लिया था? बहत्तर लोगों ने इसमें भाग लिया था। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हमारा यहाँ पे बनेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो पहले चार आपको लगातार याद रखनी है, अठारह सौ पिचासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ सतासी और अठारह सौ अठासी। ठीक है, कांग्रेस की स्थापना से लेके लगातार चार सालों तक आपको अधिवेशन याद रखने हैं। पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ था, दूसरा कहाँ हुआ था? कलकत्ता में हुआ था, तीसरा कहाँ हुआ था? मद्रास में हुआ था, और चौथा अधिवेशन कहाँ हुआ था? भी इलाहाबाद में हुआ था। तो पहले चार तो आपको लगातार याद रखने हैं। पहले अधिवेशन में अध्यक्ष कौन था? डब्ल्यू सी बनर्जी। दूसरे अधिवेशन में अध्यक्ष कौन था? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट व्यक्ति है, आगे जाके इनका बहुत योगदान है हमारे स्वतंत्रता के अंदर, और इनकी सभी कांग्रेस में जितने भी लोग थे ना, सभी इनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे। इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, जिस बुक का नाम क्या था? Poverty and un British rule in India. Poverty and un British rule in India, ये इनकी किताब है, ये आपको याद रखना है। इन्होंने ये भी बताया था कि कैसे जो अंग्रेज़ है वो भारत से धन लेके जा रहे हैं और ब्रिटेन के अंदर वो जमा कर रहे हैं। तो दादा भाई नौरोजी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। ये पहले पारसी अध्यक्ष थे, कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। और ये सिर्फ एक बार अध्यक्ष नहीं बने थे, इनको कांग्रेस का अध्यक्ष बनने का गौरव कितनी बार प्राप्त हुआ था? तीन बार प्राप्त हुआ था। कब कब बने थे ये? अठारह सौ छियासी में दूसरे अधिवेशन में बने थे, फिर अठारह सौ तिरानवे में बने थे, और फिर उन्नीस सौ छह बंगाल विभाजन के बाद उन्नीस सौ छह का जो अधिवेशन होगा उसके अंदर दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष बने थे। तो कांग्रेस में टोटल तीन बार ये अध्यक्ष बने थे। मैंने तीनों पॉइंट यहाँ पे लिख दिए हैं, आपको ये याद रखना है। Poverty and un British rule in India, ये किताब किसने लिखी थी? दादा भाई नौरोजी ने। ये अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये कलकत्ता में हुआ था। ठीक है, और अगर पूछे कांग्रेस के पहले हिंदू अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। ठीक है, उसके बाद अठारह सौ सतासी में अध्यक्ष कौन था? <clears throat> तो वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। कई बार पेपर में आए हैं कि कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बताओ। मोस्टली जो स्टूडेंट है ना वो यही टिक कर, कराते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी, क्योंकि उनको याद आता है कांग्रेस के पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, लेकिन पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। आगे समझ में। उसके बाद अठारह सौ अट्ठासी में कांग्रेस का अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ था। इलाहाबाद को आज हम प्रयागराज के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी? जॉर्ज यूले ने करी थी। और जॉर्ज यूले क्या थे? प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज समझ के देखिए आप लोग, कांग्रेस में जो अधिवेशन है वो अलग-अलग जगहों पे हो रहे हैं और हर धर्म के लोगों को उसका अध्यक्ष बनाया जा रहा है। हिंदू भी आ गया, पारसी भी आ गया, यहाँ पे मुस्लिम भी आ गया और अंग्रेज भी आ गया। यानी कि कांग्रेस अपने अधिवेशन को, जो कांग्रेस की स्थापना के समय अंग्रेजों का उद्देश्य था ना, इसमें सारे के सारे भारतीय मेंबर थे।
उनका उद्देश्य बहुत ज़्यादा बड़ा बन गया। उनको ये लगने लगा हम कांग्रेस को एक बहुत बड़े संगठन के रूप में बनाएंगे। अगर किसी चीज़ को बहुत बड़ा संगठन बनाना है तो हर धर्म को इंक्लूड करना पड़ता है, भारत की हर एक जगह को इंक्लूड करना पड़ता है। तो भारत में जितने इंपॉर्टेंट प्लेस थे वहाँ पे इनका अधिवेशन हुआ था और हर धर्म के लोगों को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, ताकि किसी को ये ना लगे कि कांग्रेस हिंदुओं की है, किसी को ये ना लगे कि कांग्रेस मुस्लिम की है, किसी को ये ना लगे कि कांग्रेस सिर्फ अंग्रेजों की है, हमारे लिए कुछ नहीं करेगी। तो कांग्रेस में जितने भी अध्यक्ष बने थे वो सभी धर्मों के बने थे और इसीलिए सभी धर्मों का विश्वास जो है वो धीरे-धीरे कांग्रेस ने जीत लिया और एक बहुत बड़े संगठन के रूप में ही उभर के आई। आगे समझ में? तो कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। दूसरे दादा भाई नौरोजी। कितनी बार अध्यक्ष बने थे वो? तीन बार, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छह में। कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। और पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूली। ओके, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको जो याद रखना है वो ये याद रखना है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया। पहली बार वंदे मातरम किस अधिवेशन में गाया गया था? तो वो गाया गया था अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में। कहाँ हुआ था ये? कलकत्ता में हुआ था। और इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? रहीम तुला सयानी ने। याद कर सकते हो। देखो कांग्रेस की स्थापना के समय वाइसराय कौन था? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, उन्होंने अपने फायदे के लिए बनाया था, लेकिन उनका फायदा तो नहीं हुआ, फायदा तो हमारा होगा इसके अंदर कांग्रेस बनने से। तो वो काफ़ी डफर थे। तो डफरिन जो थे, लॉर्ड डफरिन जो थे, उस टाइम भारत के वाइसराय थे, यानी कि अठारह सौ चौरासी से अट्ठासी तक। अब अगर वंदे मातरम गाया गया इसके अंदर तो बहुत तो कोई सियाना बंदा होगा इसके अंदर, बोलते हैं ना कि ये इंसान तो बहुत ज़्यादा सियाना है, तो वहां से याद कर सकते हो रहीम तुला सयानी। आ गया समझ में? तो कांग्रेस में पहली बार वंदे मातरम कहाँ गाया गया था? तो कलकत्ता में। कई बार क्वेश्चन आया है ये। और कौन इसके अध्यक्ष थे? रहीमतुल्ला सयानी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा यहाँ पे उन्नीस सौ पाँच। उन्नीस सौ पाँच में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? वाराणसी में। देखो हर साल कांग्रेस के अधिवेशन होते थे, हमें सारे नहीं याद रखने हैं, जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही याद रखने हैं। उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन भी हुआ था। मैं आपको पूरा का पूरा बंगाल विभाजन पढ़ाऊंगी नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, वहां पे आपको सारी चीज़ें पता चलेगी कि कैसे अंग्रेजों ने उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन किया, किसने था? लॉर्ड कर्जन ने किया था, कि कैसे अंग्रेजों की चाल थी फूट डालो राज करो की नीति, और भारतीयों के ऊपर वो भारी पड़ी और वो उसके अंदर सफल हो गई। तो उन्नीस सौ पाँच का अधिवेशन वाराणसी में हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? भी गोपाल कृष्ण गोखले ने करी थी। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले ही थे। और इसमें जो हमारा बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच के अंदर, उस बंगाल में पूरा जो बंगाल है वो बहुत बड़ा बंगाल था, मैंने आपको पहले भी बताया था।
उसमें आज का बिहार, आज का उड़ीसा, आज का बांग्लादेश सारा इंक्लूड था। तो बंगाल के दो क्षेत्र कर दिए थे उन्होंने, एक पूर्वी बंगाल और एक पश्चिमी बंगाल। पूर्वी बंगाल को आज हम किस नाम से जानते हैं? आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। जब हमारे बंगाल को तोड़ दिया था तब वहाँ पे जो नेता थे उन्होंने एक आंदोलन चलाया था। उस आंदोलन का नाम क्या था? स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन यानी कि स्वदेशी चीज़ों को यूज़ करना है और अंग्रेजी चीज़ों का बहिष्कार करना है, ये आंदोलन उन्होंने चलाया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे 1905 के अंदर जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, दिसंबर में होते थे कांग्रेस के लगभग सारे अधिवेशन, तो वहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का क्या किया गया था? समर्थन किया गया था और इस आंदोलन को आगे बढ़ाया गया था, ठीक है। बंगाल विभाजन तो पहले ही हो चुका था, उसके बाद ये अधिवेशन हुआ था और उन्होंने जो ये आंदोलन स्टार्ट किया था, स्वदेशी आंदोलन किसने स्टार्ट किया था? लाल, बाल और पाल। लाल, बाल और पाल, ये जो तीन नेता लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल, इन्होंने मिलकर स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन शुरू किया था और ये इन्होंने कांग्रेस से इसका समर्थन प्राप्त किया था। कब? 1905 के अंदर। ये सारा मैं आपको आगे बंगाल विभाजन में पढ़ाऊंगी, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है 1906 में, 1906 के अंदर कलकत्ता में यह अधिवेशन हुआ था और इसकी अध्यक्षता भी किसने करी थी? दादा भाई नौरोजी ने। अभी मैंने आपको पीछे बताया था, देखो यहाँ पे दादा भाई नौरोजी ने 1886 में किया था, तब भी कलकत्ता में हुआ था। उसके बाद यहाँ पे 1906 में किया था उन्होंने अध्यक्षता, तब भी कहाँ हुआ था इसका अधिवेशन? कलकत्ता में ही हुआ था, ठीक है। उसके बाद पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग कब किया गया था? तो 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में ही किया गया था। जो लाल बाल पाल थे ना, आगे जब हम बंगाल विभाजन पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा वो स्वदेशी और बहिष्कार के साथ साथ स्वराज की मांग भी कर रहे थे। यहाँ पे किसी को क्लियर नहीं था कि यहाँ पे जो स्वराज शब्द का यूज़ किया गया है आखिर में उसका मतलब क्या है। लोगों को पता ही नहीं था कि स्वराज का मतलब क्या है, हर कोई अपनी डेफिनेशन बना रहा है, क्योंकि यहाँ पे पूर्ण स्वराज का यूज़ नहीं किया गया, स्वराज शब्द यूज़ कर दिया, लेकिन किसी को क्लियर नहीं बताया गया कि अंग्रेजों के अधीन रहते हुए स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया है या अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालना है। तो अभी इतना याद रखो, 1906 के अंदर कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, दादा भाई नौरोजी ने अध्यक्षता करी थी और पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था, ठीक है। आगे जब हम बंगाल विभाजन पढ़ेंगे तो दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष कैसे बने, क्या कारण थे, कैसे स्वराज शब्द का प्रयोग किया, वो सारा मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। 1907 में कांग्रेस का अधिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 1907 का अधिवेशन कहाँ हुआ था? सूरत में हुआ था और इसकी अध्यक्षता करी थी रास बिहारी घोष ने। ये घोष है, यहाँ पे बोस मत लिखना, दो अलग अलग व्यक्ति है। 1907 में रास बिहारी घोष ने अध्यक्षता करी थी और 1907 में ही कांग्रेस दो दलों में बंट गई थी। अभी तक कांग्रेस के अंदर सारे जो नेता थे वो उदारवादी थे।
जब हम पढ़ेंगे 1905 से पहले, 1905 से पहले ज़्यादा जो थे वो आराम से अंग्रेज़ों के सामने मांग रखते थे, अंग्रेज़ उस मांग के ऊपर निर्णय ले ना ले, अगर ना ले तो वो दोबारा मांग रखते थे, यही सारा काम था। लेकिन धीरे धीरे कांग्रेस के अंदर कुछ ऐसे क्रांतिकारी भी थे जिनके माइंड के अंदर ये आने लगा कि हम ऐसे मांग क्यों रखें, हमारा भारत है, ठीक है। तो कांग्रेस में दो विचारधारा वाले लोग थे, एक वो थे जो अपनी मांगों को अंग्रेज़ों के सामने रखना चाहते थे, एक वो थे जो अपना हक छीनना चाहते थे, ठीक है। तो 1907 में दोनों विचारधाराएं अलग-अलग होगी और कांग्रेस का विभाजन हो गया, दो दलों में कांग्रेस बंट गई, गरम दल और नरम दल, ठीक है। और गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? लाल बाल पाल और अरविंद घोष। 1907 का सूरत अधिवेशन मैं आपको पूरा का पूरा पढ़ाऊंगी कि कैसे कांग्रेस जो है दो दलों में बटी, क्या कारण थे, वो सारा मैं नेक्स्ट टॉपिक के अंदर कवर करूंगी। आज मैं आपको सारे के सारे अधिवेशन पढ़ा रही हूँ, ओके। नेक्स्ट है, पहली बार जनगण मन कब गाया गया? पहली बार राष्ट्रीय गान कब, पहली बार वंदे मातरम कब गाया गया था? 1896 में। अधिवेशन कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। पहली बार जनगण मन गाया गया था ना, उस टाइम भी अधिवेशन कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। कब गाया गया था? 1911 में। और इस टाइम पर अध्यक्ष कौन थे? तो बिशन नारायण धर जो थे वो इस टाइम पर अध्यक्ष थे। आगे समझ में। नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है 1916। 1916 में कांग्रेस जो है वो वापस एक होगी। गरम दल और नरम दल के नेताओं ने कुछ सालों तक भटकने के बाद ये महसूस किया, गरम दल में तो बाल गंगाधर तिलक को यहाँ पे 1908 के अंदर जेल भी हो जाती है, 1914 में वो वापस आते हैं। तो कुछ सालों तक अलग रहने के बाद उनको पता चला कि ये जो लड़ाई है ये अंग्रेज़ों की करवाई गई लड़ाई थी, जिसके अंदर उन्होंने कांग्रेस का डिवाइड कर दिया। जिस टाइम पर देश में स्वतंत्रता के लिए आंदोलन होने चाहिए थे, उस टाइम पर वो खुद आपस में लड़कर कांग्रेस को दो हिस्सों में बांट दिया, जो कितना गलत था। उनको एकता की भूमिका के बारे में पता चला और 1916 के अंदर जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था उसके अंदर कांग्रेस वापस से एक हो गई थी। और एक नारा भी तो यूज़ किया गया था, आपको पता है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेके रहूँगा। ये किसने बोला था? बाल गंगाधर तिलक ने बोला था। तो इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? अंबिका चरण मजूमदार ने। आगे समझ में? तो सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। नेक्स्ट है हमारे पास 1917। 1917 इंपॉर्टेंट क्यों है? आपको एक महिला का नाम याद होगा, एनी बेसेंट। एनी बेसेंट की जो होम रूल लीग थी या बाल गंगाधर तिलक की जो होम रूल लीग थी, सारा मैं आपको पढ़ाऊंगी नेक्स्ट में। 1917 में कांग्रेस में पहली बार महिला अध्यक्ष बनी थी, उनका नाम क्या था? एनी बे-, एनी बेसेंट। एनी बेसेंट एक आयरिश महिला थी जो भारत से काफ़ी प्रभावित थी और भारतीय के लोगों को ये पूर्ण स्वतंत्रता नहीं दिलाना चाहती थी। ये सिर्फ भारत के लोगों को अंग्रेज़ों के अधीन उनकी कुछ रूढ़िवादी परंपराओं से आज़ादी दिलाने के लिए आई थी भारत के अंदर। और ये सारा मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी। तो एनी बेसेंट ने कहाँ पे अध्यक्षता करी थी? कलकत्ता में। और ये प्रथम महिला अध्यक्ष थी। अगर क्वेश्चन पेपर में आए कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो एनी बेसेंट। आगे समझ में। 1920 में जो अधिवेशन हुआ था दो जगहों पे हुआ था। एक बुलाया गया था जो इमरजेंसी अधिवेशन होता है वो बुलाया गया था, और एक इनका हर साल जो होता है वो तो था ही, ठीक है। कलकत्ता में एक अधिवेशन बुलाया गया था। इस टाइम पर गांधी जी के आंदोलन शुरू हो गए थे। मैं आपको पूरा का पूरा गांधी युग आपको पढ़ाऊंगी। लाला लाजपत राय इसके अध्यक्ष बने थे 1920 में, और यहाँ पर असहयोग आंदोलन की मांग की गई थी, लेकिन जो प्रस्ताव रखा गया था वो पारित नहीं हुआ था। उसके बाद जो दूसरा अधिवेशन नागपुर में हुआ था दिसंबर के अंदर, उसमें वीर राघवाचारी को अध्यक्ष बनाया गया था, और जो असहयोग जो आंदोलन के लिए प्रस्ताव जो था वो कांग्रेस ने यहाँ पे पारित कर दिया था। असहयोग आंदोलन चला था, फिर चोरा चोरी नामक घटना हुई जिसके कारण गांधी जी को वो आंदोलन वापस लेना पड़ा, ठीक है, तो याद रखना है ये। उसके बाद 1923 के अंदर, 1923 में अधिवेशन दिल्ली में हुआ था। अबुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद इसके अध्यक्ष बने थे और ये सबसे युवा अध्यक्ष थे। देखो मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। पारसी अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी। अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले। पहली बार वंदे मातरम कब गाया गया? अठारह सौ छियानवे में। पहली बार राष्ट्रगान कब गाया गया? 1911 में। दोनों अधिवेशन कहाँ हुए थे जब वंदे मातरम और राष्ट्रगान गाया गया था? कलकत्ता के अंदर। कांग्रेस अलग कब हुई? 1907 में। वापस कब मिली थी? तो 1916 में। अलग हुई तब अधिवेशन सूरत में, वापस मिली तब अधिवेशन लखनऊ में। जब एक ही वीडियो को दो तीन बार सुनोगे ना, अपने आप चीजें याद हो जाएगी आपको, और पढ़ना तो पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष कौन थे? अबुल कलाम आजाद। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। कैसी महिला थी वो? आयरिश महिला थी, ठीक है। 1924 के अंदर कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन होगा? चालीसवां अधिवेशन होगा। और कहाँ पर होगा ये? बेलगांव में। और बेलगांव कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर है। कांग्रेस में गांधी जी सिर्फ एक ही बार अध्यक्ष बने थे, और वो कब बने थे? तो 1924 में। इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्वतंत्रता में गांधी जी का बहुत ज़्यादा योगदान है। तो गांधी जी चालीसवें अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे और सिर्फ एक ही बार अध्यक्ष बने थे, ठीक है। दादा भाई नौरोजी कितनी बार बने थे? तो तीन बार बने थे, ठीक है। 1925 में, 1925 का अधिवेशन कानपुर में हुआ था और अध्यक्षता किसने करी थी? सरोजिनी नायडू में। पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी कांग्रेस की, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू। और पहली अध्यक्ष पूछे तब 1917 में आंसर देना है आपको एनी बेसेंट। ओके, नेक्स्ट है, ये सारा मैं अभी आपको याद कराऊंगी, अभी आप लोग सुनते जाइए। उन्नीस सौ उनतीस में जो अधिवेशन हुआ था वो लाहौर में हुआ था। उस टाइम तो पाकिस्तान था ही नहीं ना, पाकिस्तान तो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग होगा। तो लाहौर में अधिवेशन हुआ था, अध्यक्षता करी थी जवाहरलाल नेहरू ने, भारत के पहले प्रधानमंत्री बनेंगे ये आगे जाके, और उन्होंने इसमें पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी। पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग कब किया गया था? 1906 के अंदर। और पूर्ण स्वराज का प्रयोग पहली बार कब किया गया था? उन्नीस सौ उनतीस के अंदर, ठीक है। और कांग्रेस का अधिवेशन एक ही बार गांव में हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर फैजपुर में हुआ था और फैजपुर में भी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने करी थी और ये प्रथम बार हुआ था जो गांव में अधिवेशन हुआ था, ठीक है। उसके बाद 1940 से 45, तक अध्यक्ष कौन रहे थे? अबुल कलाम आज़ाद। अलग अलग जगहों पे अधिवेशन होते थे और सबसे लंबे टाइम तक अध्यक्ष रहने वाले और सबसे युवा अध्यक्ष भी कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद ही थे। उसके बाद स्वतंत्रता के समय जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था उस समय कांग्रेस का अधिवेशन मेरठ में हुआ था और जे बी कृपलानी जो है वो इसके अध्यक्ष बने थे। जे बी कृपलानी जो है उन्हीं की वाइफ का नाम क्या था? सुचेता कृपलानी। और सुचेता कृपलानी जो है वो किसी भी राज्य की पहली, आगे जब भारत जो है अलग हो जाएगा तो किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो सुचेता कृपलानी। और कहाँ की सीएम बनी थी वो? तो यूपी की सीएम बनी थी। किसी भी राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजनी नायडू थी। सरोजनी नायडू को कोकिला भी बोला जाता है। ओके, तो स्वतंत्र स्वतंत्रता के समय कौन था? तो जे बी कृपलानी। आगे समझ में? तो सारे अधिवेशन मैंने आपको यहाँ पे करा दिए। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखे हैं जो आपको याद करने में मदद करेगी। कांग्रेस के पूरे सेशन के अंदर अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक सिर्फ तीन महिलाएं अध्यक्ष बनी थी, वो भी आठ आठ साल के गैप के बाद। रटना पड़ेगा ही नहीं। 1917 में आठ साल जोड़ दो 1925 में, फिर आठ जोड़ दो 1933 में, ठीक है। उसके बाद पहली अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। पहली भारतीय कौन थी? सरोजनी नायडू। <coughs> उसके बाद बनी थी नलिनी सेन गुप्ता, ठीक है। 1917 में कलकत्ता में, 1933 वाला भी कलकत्ता में, और 1900 जो हमारा 17 के बाद 1925 वाला कानपुर में। आ गया समझ में? तो आठ आठ साल के गैप के बाद आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है हमारे पास पूर्ण स्वराज्य की मांग कब की गई थी? अभी मैंने आपको पीछे बताया था, इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पे लिख दिए। पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग, पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी उन्नीस सौ उनतीस में। लाहौर में अधिवेशन हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता करी थी। लाहौर किस नदी के किनारे है अभी? लाहौर रावी नदी के किनारे है। पहली बार वंदे मातरम अठारह सौ छियानवे में गाया गया था और जनगण मन उन्नीस सौ ग्यारह में गाया गया था। दोनों अधिवेशन कहाँ हुए थे? कलकत्ता में हुए थे, ये आपको याद रखना है। उसके बाद कांग्रेस का जो अधिवेशन, पहला अधिवेशन पहले कहाँ होना था? मुंबई की जगह पहले पूना में होना था, लेकिन पूना में क्या फैल गया था? कई जगहों पे प्लेग लिखा हुआ है, कई जगहों पर हेजा लिखा हुआ है, तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो पुणे के अंदर प्लेग या हेजा फैल गया था, जिसके कारण जो पहला अधिवेशन है वो पुणे में नहीं हुआ और कहाँ पे हुआ था? मुंबई में हुआ था, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। और अध्यक्षता किसने करी थी? डब्ल्यू सी बनर्जी ने। और महासचिव कौन थे? ए ओ ह्यूम थे, ठीक है। आगे समझ में। नेक्स्ट पॉइंट है, कांग्रेस का पुराना नाम पूछा जाता है कि पहले इसका नाम कांग्रेस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नहीं था, इसका नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ। और बाद में दादा भाई नौरोजी जो तीन बार अध्यक्ष बने थे, उन्होंने इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है। और ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम जिसने कांग्रेस की स्थापना करी थी अपने बेनिफिट के लिए, लेकिन ये बहुत बड़ा संगठन बन गया, उनको हर्मिट ऑफ शिमला भी कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है किसको हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है? ए ओ ह्यूम को कहा जाता है। और कुछ लोगों के मैंने आपको बताया था अलग अलग मत थे, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दोबारा ना हो इसलिए उन्होंने कांग्रेस की स्थापना करी थी। लेकिन कांग्रेस जल्दी ही पूरे भारत में फैल गई थी और इसके अलग अलग अधिवेशन अलग अलग जगह इसलिए होते थे ताकि पूरे भारत को पता चले कि कांग्रेस जो है वो सबके फ़ायदे के लिए है, किसी एक धर्म के लिए कांग्रेस नहीं है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। बहुत मेहनत की जाती है नोट्स बनाने के अंदर, प्लीज़ वीडियो को ग्रुप्स के अंदर शेयर कर दिया करो ताकि चैनल जो है वो आगे आगे ग्रो करे। मैं जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी चीज़ें कवर करने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। Thank you.